नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है satyam Srivastava, let's get education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 6 जून की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ को। तो हम लोग चलिए शुरू करते हैं सेशन को डिटेल में। आज मैंने बहुत सी नई चीज़ें ऐड करी हैं, तो आपको पूरा सेशन देखना है जिससे आपके current affairs की नॉलेज में इजाफा हो सके। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। देखिए पहला क्वेश्चन है, 2020 की स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में भारत का कौन सा स्थान है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। 2020 की स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग, एक चीज समझिएगा, एक रैंकिंग होती है आपकी ease of doing, ease of doing ranking होती है और एक होती है स्टार्टअप। ईज ऑफ डूइंग का मतलब होता है यहाँ पर व्यापार करना कितना सुगम है, मीन्स टू से आपका व्यापार यहाँ पर कितना फूलेगा फलेगा या आसान कितना है, इसको बोलते हैं ईज ऑफ डूइंग। और एक होती है स्टार्टअप, कहने का ये मतलब है कि आप व्यापार यानी कोई भी आप ट्रेड कर रहे हैं, कोई भी आप व्यापार कर रहे हैं, वो स्टार्ट करना, वो स्टार्ट करना कितना आसान है किस देश में, उसमें ये लॉन्च किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर 5 यानी ट्वेंटी थर्ड। ध्यान दीजिएगा 2020 की स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में भारत की जो रैंकिंग है वो है 23, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये समझिएगा। ठीक है, तो स्टार्टअप में कितनी रैंकिंग है? 23 रैंकिंग है। ठीक, अब हम लोग देख लेते हैं जितने भी ऑप्शंस हैं इन सब में भारत की रैंकिंग देख लेते हैं। सब-, सबसे पहले देखिएगा जो सोशल मोबिलिटी इंडेक्स है इसमें इंडिया की रैंकिंग है 76, ऑप्शन में था आपके। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में 144 है। हैनले पासपोर्ट इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग है 84। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग है 129। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की रैंक है 102। Ease of doing business ranking में इंडिया की रैंक है 63। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में इंडिया की रैंकिंग है 112। ठीक है, तो इस चीज को समझिएगा, मोस्ट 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 ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बन रहा है। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, डब्ल्यू एच ओ ने, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है समझिएगा, डब्ल्यू एच ओ ने world no tobacco day award 2020 से एक एनजीओ को सम्मानित किया है जिसका नाम सीड्स, देखिएगा S E E D A S, Seeds है या किस शहर की कंपनी है। अब एक चीज समझिएगा, अभी आपने ध्यान दिया होगा कि पान गुटखा पर बैन लग गया था, जो पान मसाला है इस पर बैन लगवा दिया गया था। ठीक है, आपके बिहार में और आपके झारखंड में मैक्सिमम अगर आपका पान गुटखा कहीं खाया जाता है तो आपका बिहार हो गया, झारखंड हो गया, यूपी हो गया, इन तीन चार स्टेट में ऑलमोस्ट 70% पान गुटखा खाया जाता है। ठीक है, तो अब ये समझिएगा कि अभी हाल ही में बिहार और आपके झारखंड में पान गुटखा पर बैन लगवाने के लिए सीड्स ने एक बहुत अच्छी पहल करी थी, या यूं कह लें सीड्स की पहल के कारण ही पान गुटखा पर बैन लगा था। और ये जो एनजीओ है ये आपके कहाँ पर है, सॉरी यहाँ पर आंसर नंबर 1 होगा, यहाँ पर एक ये दिल्ली की एनजीओ। ठीक है, एक चीज समझिएगा, पहली चीज तो ये दिल्ली की एनजीओ है। ठीक, ओके, अब हम लोग देखते हैं जो यहाँ पर हमारे जितने भी ऑप्शन है इसमें देखते हैं। जो मुंबई है, मुंबई में काला घोड़ा आर्ट फेस्टिवल हुआ था, सबको पता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो आपका बैंगलोर है, इसमें एरो इंडिया का थर्टी फ़र्स्ट एग्जीबिशन हुआ था, यानी thirty first aero India exhibition हुआ था। जो आपका लेह लद्दाख है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसमें क्या होगा, ट्वेंटी फ़र्स्ट जून को, ट्वेंटी फ़र्स्ट जून को जो योग दिवस का समारोह होगा, इस बार कहाँ मनाया जाएगा? आपके लेह में मनाया जाएगा। जो आपका पुणे है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, one zero eight, one zero eight Indian science congress, one zero eight Indian science congress आपकी कहाँ पर होगी? पुणे में होगी। तो ठीक है, तो इस चीज को समझिएगा कि आपका जो पुणे है वो 108 इंडियन साइंस कांग्रेस को हेल्ड करेगा। और जो आपका बेंगलुरु है, बेंगलुरु ये thirty first aero India exhibition को हेल्ड करेगा। जो आपका लेह लद्दाख है, यहाँ पर ट्वेंटी फ़र्स्ट जून को योग दिवस का सेलिब्रेशन रहेगा। ठीक है, तो इस चीज को समझिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आपके लिए बन रहा है। अब जरा सा यहाँ पर बात कर लेते हैं डब्ल्यू एच ओ की, चूंकि यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के बारे में बात हुई है तो एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। W H O world health organisation, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ये है डब्ल्यू एच ओ का लोगो, जो फाउंड हुआ था सेवेंथ अप्रैल 1948 में इसको फाउंड किया गया था। जो इसके हेड है वो है टेड्रोस एडानोम। ठीक है, जो इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो है United Nation Economic and Social Council. Most important एक चीज समझिएगा, अभी जो यूएसए है ना, यूएसए इसने डब्ल्यू एच ओ से विड्रॉ करने के लिए कहा है, चूंकि कोरोना वायरस पर डब्ल्यू एच ओ लगाम नहीं लगा पाए, इस वजह से यूएसए ने डब्ल्यू एच ओ से विड्रॉ करने के लिए कहा है। तो इस चीज को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। देखिए, केंद्र सरकार ने वंदे भारत मिशन के तहत लौट आने वाले नागरिकों के कौशल के मानचित्रण अभ्यास के लिए किस पहल को शुरू किया है? एक इंपॉर्टेंट बनता है, स्वदेश पहल को शुरू किया है। किस पहल को शुरू किया है? स्वदेश पहल को शुरू किया। आप एक चीज समझिएगा, जैसे मान लीजिए ये हो गया आपका यूएसए, ठीक है, ये हो गया आपका इंडिया। तो आप मान लीजिए इंडिया में कोई सॉरी यूएसए में आप कोई काम कर रहे थे और कोरोना वायरस की वजह से आपको इंपोर्ट कर लिया गया कहाँ पर? इंडिया में। तो इंडिया में फिर तो आपकी जॉब चली गई। अब आप यहाँ पर क्या करेंगे? तो सरकार ने एक सेतु बनाया है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्वदेश। स्वदेश सेतु के जरिए ये लोग क्या करेंगे, जितने लोग भी वंदे भारत मिशन के तहत, वंदे भारत मिशन के तहत इंडिया लौट कराए हैं, उनका एक डेटाबेस तैयार करेंगे। उनका क्या तैयार करेंगे? एक डेटाबेस तैयार करेंगे और कंपनी को बताएंगे कि मेरे पास, मेरे पास स्किल्ड एम्प्लॉयड है, मेरे पास क्या है, स्किल्ड एम्प्लॉयड है, और आपको अगर चाहिए तो आप स्वदेश पोर्टल पर जाइए, वहां से जिस तरह के भी आपको स्किल चाहिए आपको हर तरह के स्किल वहां पर मिल जाएगी। ठीक है, अब जरा सा देखते हैं जो स्वदेश है उसका फुल फॉर्म और जितने भी आपके ऑप्शन है सबके फुल फॉर्म लोग देख लेते हैं। देखिएगा, स्वदेश का skilled worker arrival database for employment support, most important ये स्वदेश का फुल फॉर्म है। जो सेकंड ऑप्शन था पीएम वीवीवाई, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, ठीक है, एपीवाई मैंने इसको पढ़ा रखा है, मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, आप लोग ये सारी योजनाएं पढ़ लीजिएगा। एपीवाई अटल पेंशन योजना, पीएमजेडीवाई प्रधानमंत्री जनधन योजना और पीएम स्वनिधि, इसको हम लोग बोलते हैं प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर, यहाँ पर वेंडर होगा, street vendor Atmanirbhar, street vendor Atmanirbhar Nidhi, ठीक है, स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि ये होगा पीएम स्वनिधि की फुल फॉर्म, ठीक है। तो इस चीज को समझिएगा। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम मल्होत्रा किस खेल से संबंधित है? एक लाइन में सीधा सा आपका आंसर बनेगा आंसर नंबर दो, यानी वह स्क्वैश से संबंधित है। अब यहाँ पर हम लोग जरा सा स्क्वैश के बारे में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। जैसे ये रहा आपका स्क्वैश, वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन, इसको हम लोग डब्ल्यू एस क्यू भी कहते हैं। देखिए गवर्निंग बॉडीज की है world squash federation, W S Q है यहाँ पर होगा, सॉरी एफ होगा यहाँ पर, ठीक है, फेडरेशन है तो यहाँ पर एफ होगा, ठीक। फर्स्ट प्लेड ये हुआ था 1830 में at Harrow school London England, इसको हम लोग यूके भी कह सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब एक चीज समझिएगा, ये जो आपका स्क्वैश है ना, स्क्वैश ये भी बहुत ज्यादा फेमस नहीं, चूंकि इसने अभी पैरालंपिक या ओलंपिक अभी इन्होंने नहीं खेले हैं, ठीक है। हाँ, इन्होंने वर्ल्ड गेम्स खेल रखे हैं, ठीक है, तो इसलिए स्क्वैश भी बहुत ज्यादा फेमस नहीं है। बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये बनता है कि सबसे पहली बार ये कब खेला गया था, 1830 में खेला गया था। बस एक चीज आपको ये ध्यान रखनी है, बस यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट यही बन रहा है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, the great Indian tea and snacks के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज में एशिया के लिए क्षेत्रीय पुरस्कार किसने जीता है? तो एक लाइन में सीधा सा आंसर बनेगा आंसर नंबर चार, यानी कृतिका पांडे जी ने the great Indian tea and snacks के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज में एशिया के लिए क्षेत्रीय पुरस्कार जीता है। अब यहाँ पर एक चीज जरा सा समझिएगा, जितने भी आपके ऑप्शन है जैसे जॉर्ज फर्नांडिस, अनिरुद्ध जुगनौत, छन्नूलाल मिश्र जी और विश्वेश्वर तीर्थ जी, अपने को याद होगा कुछ टाइम पहले, कुछ टाइम पहले पद्म विभूषण अवार्ड दिए गए थे। क्या दिए गए थे आपके? पद्म विभूषण अवार्ड दिए थे, जिसमें से चार लोगों को मरने के बाद दिए गए थे, चार लोगों को मरणोपरांत दिए गए थे, जिसमें से कौन-कौन से थे आपके थे, जिसमें से आपके थे सबसे पहले जो थे वो थे जॉर्ज फर्नांडिस जी मरणोपरांत, दूसरे थे आपके अरुण जेटली जी, ठीक है, दूसरे आपके कौन थे? अरुण जेटली जी, तीसरे थी सुषमा स्वराज जी, ठीक है, सुषमा स्वराज जी, और चौथे आपके थे विश्वेश्वर तीर्थ जी। यानी इन चारों लोगों को मरणोपरांत क्या दिया गया था, पोस्ट थेमसली क्या दिया गया था, पद्म विभूषण अवार्ड दिए गए थे। बाकी तीन लोगों को जीवित रहते हुए दिए गए थे, तीन लोगों को जीवित रहते हुए दिए गए थे। एक तो थे आपके अनिरुद्ध जुगनौत जी, एक थे आपके अनिरुद्ध जुगनौत जी, दूसरे थे छन्नूलाल मिश्र जी, कौन थे? छन्नूलाल मिश्र जी, और तीसरे थे एमसी मैरी कॉम। इन सबको जीवित क्या दिया गया था आपका? पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया था, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट समझिएगा, पद्म विभूषण, पद्म भूषण अवार्ड दिया गया था, ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट समझिएगा।
ओके, नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, राज्य सरकार ने फोन परियोजना की घोषणा की है। अब एक समझिएगा, यहाँ पर के फोन होगा, यहाँ पर फोन नहीं होगा, के फोन होगा। के फोन परियोजना की घोषणा की है किस राज्य सरकार ने? ठीक है, तो यहाँ पर आंसर बनेगा आंसर नंबर दो, यानी केरल राज्य सरकार ने, केरल राज्य सरकार ने के फोन परियोजना की घोषणा की। अब ये के फोन है क्या? एक्चुअली में केरल वह राज्य बन गया है जिसने इंटरनेट को अपनी इसेंशियल, जो हम लोग कहते हैं ना हमारे मूल अधिकार, उसमें शामिल किया है। केरल राज्य ने इंटरनेट की कनेक्टिविटी को अपने मूल अधिकारों में शामिल कर दिया है। इस वजह से इसने के फोन एक परियोजना लॉन्च की है जिसके तहत गांव-गांव में इंटरनेट पहुंचाया जाएगा। ठीक है, अब एक चीज समझिएगा, जितने ऑप्शन है हम लोग जरा सा ऑप्शंस को एक बार देख लेते हैं। जो आपके ऑप्शन सबसे पहले देख लेते हैं कर्नाटका। जो कर्नाटका है इसकी एक जन सेवा है। क्या स्कीम है इसकी? एक जन सेवा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो केरला है ना, केरला, इसकी विजय मृतम और सहचरी, कौन है? विजय मृतम और सहचरी है। हरियाणा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट समझिएगा, अटल मजदूर, अटल मजदूर कैंटीन कहाँ की है? हरियाणा की स्कीम है। जो आपका बिहार है, बिहार के लिए a plant for love, a plant for love यहाँ का इनिशिएट है। जो आपका झारखंड है ना, झारखंड, इसने अभी तीन योजनाएं लॉन्च करी थी। हम लोग इस तीनों योजनाओं को कई बार पढ़ चुके हैं, एक बार हम लोग आज फिर से इसकी योजनाओं को पढ़ते हैं। देखिएगा, जो तीन योजनाएं थी, सबसे पहले थी बिरसा हरित ग्राम योजना। कौन सी थी? बिरसा हरित ग्राम योजना। दूसरी थी नीलांबर पीतांबर जल समृद्धि योजना, नीलांबर पीतांबर जल समृद्धि योजना। और तीसरी थी वीर शहीद फोटो हो खेल योजना, वीर शहीद फोटो हो खेल योजना कहाँ की? आपकी झारखंड की तीनों योजनाएं थी। ठीक है, तो इस चीज को समझिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट योजना है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, किस दिन मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? ठीक है, अब एक चीज समझिएगा, एक्चुअली में होता क्या, पहले हम लोग आंसर देख लेते हैं। आंसर बनेगा एक, यानी चार जून को क्या मनाया जाता है? मासूम बच्चों की पीड़ा के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है चार जून को। अब एक चीज समझिएगा, जिससे होता क्या है, कहीं पर युद्ध होता है, जैसे भी मान लीजिए जो जम्मू कश्मीर है वहाँ की जो स्थिति है वहां पर कुछ भी हुआ, या हम लोग जैसे भी बात कर ले कुछ टाइम पहले दिल्ली में दंगे हुए थे, तो जो भी गोली चलती है, जो भी दंगा फसाद होता है, उसको ये नहीं पता कि आगे बच्चा है कि कौन है, बच्चा है कि कौन है। सबसे ज्यादा दिक्कत बच्चों को ही होती है। इस वजह से ऐसे बच्चों की याद में हम लोग चार जून को विश्व मासूम बच्चों के लिए पीड़ा का एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस मना लेते हैं। ठीक है, अब एक चीज समझिएगा, यहाँ पर जितने भी ऑप्शन हैं हम लोग जरा सा एक बार ऑप्शंस को देख लेते हैं, नीचे से चलते हैं। देखिए 28 मई को मैंने यहाँ पर रखा है, इस दिन वर्ल्ड हंगर डे पड़ता है। क्या पड़ता है? वर्ल्ड हंगर डे पड़ता है। और इंडिया की वर्ल्ड हंगर इंडेक्स में रैंकिंग है 102। जो आपका एक जून है, इस दिन वर्ल्ड मिल्क डे यानी विश्व दूध दिवस पड़ता है। और इसी दिन वैश्विक अभिभावक दिवस पड़ता है। क्या पड़ता है? ग्लोबल पेरेंट डे भी पड़ता है और वर्ल्ड मिल्क डे भी पड़ता है आपका एक जून को।
जो समझिएगा, दो जून है। दो जून को तेलंगाना का स्थापना दिवस पड़ा था, ठीक है? दो जून को तेलंगाना का स्थापना दिवस पड़ा था, जो आपका तीन जून है, तीन जून को विश्व साइकिल दिवस पड़ा था। क्या था? विश्व साइकिल दिवस, ठीक? ओके, जो आपका चार जून है, इस दिन तो आपके विश्व मतलब मासूम बच्चों के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है तो इस चीज को जरा सा समझिएगा। ओके, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए, किस बंदरगाह ट्रस्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट रखा गया है? एक लाइन में सीधा सा आंसर बनेगा आंसर नंबर एक, यानी कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट रखा गया है। एक चीज समझिएगा, आपने बहुत जगह पर ये नाम देखा होगा, जहां मोदी जी गए उन्होंने श्यामा प्रसाद जी की एक बड़ी सी मूर्ति लगा दी है ना, जहां पर नाम आ, मोदी जी गए वहां पर श्यामा प्रसाद जी के नाम का एक कोई नाम ही चेंज कर दिया। एक्चुअली में है क्या, ये जो आपके श्यामा प्रसाद जी हैं ये बीजेपी के फाउंडर मेंबर्स में से एक है, बीजेपी के शुरुआती मेंबर्स में से ये एक है, इस वजह से इनको इतना जो है मतलब सबको सम्मान मिल रहा है, ठीक है। अब एक चीज समझिएगा, यहाँ पर जितने ऑप्शंस हम लोग देख लेते हैं, जो आपका चेन्नई पोर्ट है, नाम से जान रहे हैं, ये तमिलनाडु में स्थित है, पहली चीज। जो आपका कोची पोस्ट है, ठीक है, कोची जो पोस्ट है केरला में है, ठीक, समझिएगा। जो आपका पारादीप पोर्ट ट्रस्ट है, पारादीप पोर्ट ट्रस्ट है ये उड़ीसा में है। जो आपका दीन दयाल पोर्ट ट्रस्ट है ये गुजरात में है, ठीक है। तो इस चीज को समझिएगा, जितने भी पोर्ट ट्रस्ट है आपके लिए सारे इंपॉर्टेंट बनते हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, किस देश के साथ केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है? यहाँ पर आंसर बनेगा भूटान, यानी आंसर नंबर पांच। भूटान के साथ जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है पर्यावरण के क्षेत्र में समझौता किया या सहयोग पर समझौता किया, एक से समझिएगा। अभी पर्यावरण के क्षेत्र में काफी कुछ बहुत दिनों से चल रहा था, आप लोगों ने देखा होगा कोरोना वायरस के पहले ही कितना ज्यादा पर्यावरण प्रदूषित चल रहा था। तो इसी सब के रिगार्डिंग जो है इंडिया वो भूटान के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करेगा, जिसमें वो लोग क्या करेंगे, मिल करके इन्वायरमेंट के लिए कुछ अच्छा करेंगे, ठीक है। अब जरा सा समझिएगा, जो आपकी श्रीलंका है, पहला ऑप्शन आपका श्रीलंका, जो श्रीलंका की जो राजधानी है वो है श्री जयवर्धने पुरे कोटे। क्या है आपकी? श्री जयवर्धने पुरे कोटे। और यहाँ पर श्रीलंकाई रुपया जो यहाँ पर करेंसी चलती है, पहली चीज। दूसरी चीज जो है अर्जेंटीना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ब्यूनस आयर्स। ब्यूनस आयर्स यहाँ की क्या है, कैपिटल है, और पीसो यहाँ पर करेंसी चलती है। जो आपका कोलंबिया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कोलंबिया की जो राजधानी है वो है बोगोटा। क्या है यहाँ की राजधानी? बोगोटा। और यहाँ पर भी करेंसी क्या चलती है, पीसो। जो आपका इक्वाडोर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इक्वाडोर की जो कैपिटल है वो है क्यूटो, ठीक है। और यहाँ पर जो करेंसी चलती है चलती है डॉलर। जो आपका भूटान है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, भूटान की जो राजधानी है वो है थिम्पू, भूटान की राजधानी थिम्पू है और यहाँ पर जो करेंसी चलती है चलती है नगुलतरम, ठीक है, इस चीज को समझिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, किसको 2020-21 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? एक लाइन में यहाँ पर आंसर बनेगा, आंसर नंबर दो यानी उदय कोटक जी को। किसको? उदय कोटक जी को सीआईआई के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट ये आप समझिएगा। अब जितने ऑप्शन है यहाँ पर एक एक ऑप्शन जो है चुन चुन के हम लोग देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं टी एस त्रिमूर्ति जी को, इनको यूएन में, कहाँ पर? यूएन में भारत का रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट समझिएगा। जो आपके उदय कोटक जी हैं ये कोटक महिंद्रा बैंक के फाउंडर भी हैं, ठीक है, एक चीज और समझिएगा। नेक्स्ट जो आपकी है शिखा शर्मा जी, ये जीपे इंडिया की, ये जीपे इंडिया की एडवाइजर बनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये समझिएगा, जीपे इंडिया के एडवाइजर कौन है? शिखा शर्मा जी। जो आपके तरुण बजाज जी हैं, तरुण बजाज जी ये आर्थिक मामलों के सचिव हैं। क्या है आपके? आर्थिक मामलों के सचिव हैं। जो आपके अशोक माइकल पिंटो जी हैं, अशोक माइकल पिंटो जी ये आईबीआरडी में, आईबीआरडी में जो है इंडिया ने, सॉरी आईबीआरडी में ट्रंप ने इनको अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाया है, ठीक है। तो इस चीज को समझिएगा, यहाँ पर आपका आंसर बनता है आंसर नंबर दो यानी उदय कोटक जी, ठीक है। ओके, हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। जो यहाँ पर हम लोग देखते हैं जो सीआईआई है अभी जिसके बारे में हम लोगों ने बात की, कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री यानी सीआईआई, ठीक है। इसके जो प्रेसिडेंट है उदय कोटक जी, भी हम लोगों ने देखा। हेडक्वार्टर लोकेशन न्यू दिल्ली है। फाउंडेशन जो इसका हुआ था 1895 में हुआ था। नंबर ऑफ एम्प्लॉइज 1100 है। एक चीज समझिएगा, डायरेक्ट एम्प्लॉय इनडायरेक्ट एम्प्लॉय आपको नेटवर्क बहुत सारे मिल जाएंगे। ये हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं, बट मैंने ऐसे स्टैटिक के लिए इसको नोट कर लिया। देखिएगा पर्पस क्या है, create and sustain an environment conducive to the development of India, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये समझिएगा, इसका पर्पस भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इंपॉर्टेंट क्या है, फाउंडेशन और जिसके प्रेसिडेंट है यानी उदय कोटक जिसके प्रेसिडेंट है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। आज जो हमारा स्टेट है वो है अंडमान एंड निकोबार। देखिए जो इसके स्टेब्लिश हुआ था 1 नवंबर 1956 को हुआ था। कैपिटल एंड लार्जेस्ट सिटीज की पोर्ट ब्लेयर ही है। डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर तीन, एक तो निकोबार आइसलैंड है, नॉर्थ एंड मिडल अंडमान है, साउथ अंडमान है। जो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो देवेंद्र कुमार जोशी जी हैं। लोकसभा की सीट है एक, ऑफिशियल लैंग्वेज है Hindi, English, Bengali. Most important समझिएगा, Bengali is the dominant and most spoken language with 26% of population speaking Bengali, ठीक है, यानी 26% लोग यहाँ पर बंगाली में बोलते हैं। ओके, अब यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं नेशनल पार्क में देखिएगा, कैंपबेल नेशनल पार्क है और गलाती बे है, ठीक है, Galathea Bay national park. Mahatma Gandhi marine Wondor, Middle Button Island, Mount Harriet, Sandal Peak, North Button Island, Rani Jhansi marine, South Button Island, ठीक है। एक चीज समझिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये। ओके, अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं, ये रहा आपका अंडमान निकोबार, ये आपके इंडिया के मैप में, ठीक है। और बाकी ये किसी स्टेट के साथ में बॉर्डर शेयर नहीं करता है, इस वजह से हम लोग इसको जूम करके नहीं देखेंगे। तो ये रहा ओवरऑल आज का छोटा सा session. Thank you for watching full video. Thank you, thank you, thank you.